हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल कॉमिक फ़ैन पर। चले दोस्तों, शुरू करते हैं Multistarer Comics Aa Maut Mujhe Mar का दूसरा भाग। मुझे अस्पताल भेज दो बॉस, वहाँ मेरी टूटी हड्डियों का इलाज तो हो जाएगा। इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। बॉस, तुम्हें इन्हीं टूटी हड्डियों के साथ ही ऐसा बना देंगे कि तुम अच्छे अच्छों की हड्डियों का सुरमा बना दोगे। तो तुम कौन? मैं मिस्टर एक्स। बॉस ने मुझे अपना सेक्रेटरी नियुक्त किया है। मैं बॉस को सलाह दूँगा और अब मेरी सलाह पर मुंबई के साथ इस सारे देश में वह होगा जो पहले आज तक नहीं हुआ। मुंबई, जहाँ के बारे में प्रसिद्ध है कि यहाँ जो भी होता है उसे एक कुत्ते सी नाक ज़रूर सूंघ लेती है, पर वह जुल्म की श्रेणी में आता है तो उस नाक के ऊपर मौजूद आंख लोहे की भट्टी की तरह दहक जाती है। नाक के नीचे मौजूद जबड़े क्रेन के सिकंजों की तरह एक दूसरे पर सख्ती से कस जाते हैं और अगले ही पल गूंजती है ज्वालामुखी के फटने जैसी आवाज़, कमीनों! और इसी के साथ जुल्म करने वालों के हलक से निकलता है एक नाम, डोगा। उसके बाद किसी को बोलने का मौका नहीं मिलता या फिर कोई कुछ बोलने लायक नहीं रह जाता। इस शहर की गलियों को अपनी वहसी आंखों से देखने से पहले यह तो सोच लिया होता कि डोगा उस चेहरे को ही नहीं रहने देगा जिस पर यह आंखें मौजूद है। इन हाथों को किसी मजलूम पर उठाने से पहले यह तो सोच लिया होता कि डोगा उन हाथों को फिर कभी उठने लायक नहीं छोड़ेगा। कड़ाक! इन पैरों को मुंबई की ज़मीन पर रखने से पहले यह तो विचार कर लिया होता कि डोगा इन डोगा तुम्हारे शरीर में इतना बारूद भर देगा कि तुम्हें उठाने के लिए म्यूनिसिपैलिटी की क्रेन मंगानी पड़ेगी। आ तड़ाक! जैसे ही गन से गोलियां निकली वैसे ही डोगा के हलक से निकला वह हैरानी भरा स्वर, यह मैं क्या देख रहा हूँ? गोलियों ने इनके शरीरों में सैकड़ों रोशनदान बना दिए हैं, लेकिन फिर भी ये खड़े हैं। किसी भी सुराख में से इनकी जानें नहीं निकली। कोई नहीं, कोई नहीं मरा। उफ! लेकिन तेरी जान जरूर निकलेगी लुंजू पुंजू के हाथों। डोगा ने तो तुझ जैसे शैतानों को यमलोक भेजने का ठेका ले रखा है और यह ठेका तब तक पूरा नहीं होगा जब तक तुझ जैसा एक भी शैतान जिंदा है। ओह, इस पर भी गोलियों का कोई असर नहीं। मुझे तो हमेशा जिंदा रहना है। तड़ तड़ तड़, मरने के लिए तो तू तैयार हो जा। डोगा तो हमेशा ही मरने के लिए तैयार है, लेकिन किसी माइक माइक का ऐसा लाल पैदा माई ने लेकिन किसी माई ने ऐसा लाल ही पैदा नहीं किया जो डोगा को मार सके। और वैसे भी तू इन हाथों के बल पर डोगा को मारने की बात कर रहा है ना, अभी तेरे धड़ से उखड़ जाते हैं तेरे ये हाथ। उफ!
सिर्फ़ हाथ ही नहीं, तुझे मारने के लिए मेरे पास यह गर्दन भी है और यह टांग भी है। धाड़, इसके हाथों के साथ साथ इसका सिर और टांगे भी रबड़ की तरह बढ़कर मुझ पर वार कर रहे हैं। अब ये मुझ तक ना पहुँच पाए। इसके लिए मुझे इसके हाथ और पाँवों को हड्डियों को तोड़ना होगा। हड्डियों के टूटने से इसके हाथ पाँव लटक जाएँगे और मुझ तक नहीं पहुँच पाएँगे। इसके हाथ पाँव तो रबड़ की तरह मुड़ गए। इनमें तो हड्डियाँ हैं ही नहीं। मेरी हड्डियों को तोड़ने की बेकार कोशिश कर रहा है, क्योंकि Gamraj नाम के लड़के ने मेरी हड्डियों के को पहले से ही तोड़ रखा है। इसलिए मेरा शरीर ऐसा बना हुआ है कि वह लंबा होकर कहीं भी पहुँच जाता है और कैसे भी अपने दुश्मनों की ठुकाई करता है। अगर ऐसा है तो मेरे पास इसका भी इलाज है। मैं तेरे हाथों पाँवों को इकट्ठा करके उन्हें एक दूसरे से कसकर बांधकर उसे फुटबॉल बना देता हूँ। और अब तुझे बताता हूँ कि फुटबॉल वर्ल्ड कप में रिवोल्डो बॉल को कैसे हिट करता था। डोगा ने जिस पासे को पलटा था, वह अगले ही क्षण एक बार फिर पलट गया। माना कि तूने मुझे फुटबॉल बना दिया, लेकिन ना तो तू रिवोल्डो है और ना ये फुटबॉल का मैदान। ये मुंबई है, जहाँ ऐसी सैकड़ों दीवारें मौजूद हैं, जिनसे टकराकर फुटबॉल वापस आ सकती है। ऐसी जगह पर रिवाल्डो हो या रिनाल्डो, सभी का ऐसा ही बाजा बज जाता जैसा तेरा बज रहा है। मेरा यह तरीका भी मुझ पर ही भारी पड़ा। भड़ाक! उसे हल्का करना पड़ेगा, इसके वज़न को ज़मीन से उठाकर। और इसके लिए मुझे अपने सारे बारूद को इकट्ठा करके उसे उस जगह रखना होगा, जहाँ यह फुटबॉल रूपी शैतान आकर टकराएगा। बारूद का ढेर लगा दिया था डोगा ने, और बारूद के उस ढेर से टकराने का अंजाम यह होना ही था। लुंजू पुंजू के चीथड़े उड़ गए। चीथड़े तो उड़ने ही थे। डोगा नाम के बारूद से टकराया था वह। डोगा की आँखों में लुंजू पुंजू को खत्म करने की चमक अगले ही पल गायब हो गई। यह क्या हो रहा है? लुंजू पुंजू के बिखरे शरीर के चिथड़े तो एक दूसरे की तरफ़ लहराकर जुड़ रहे हैं। ये क्या हो रहा है? लुंजू पुंजू के बिखरे शरीर के चिथड़े तो एक दूसरे की तरफ़ लहराकर जुड़ रहे हैं। हेलो डोगा प्यारे, क्या हाल है तुम्हारे? अच्छे तो हैं ना? अब अच्छे रहेंगे नहीं, भड़ाक। इसके तो फिर से चिथड़े उड़ाने होंगे, कोई फ़ायदा नहीं, यह फिर जुड़ जाएगा, फिर ख़त्म करोगे तो फिर जुड़ जाएगा। Gamraj तुम? हाँ डोगा भाई, मैं तुम्हें यह बताने आया हूँ कि यह नहीं मरने वाला, क्योंकि जिसने इसे मारना है वह तो खुद लापता है। मतलब मेरे साथ चलो, मतलब समझा दूँगा, लेकिन चलने से पहले अपनी विसल बजाकर सारी मुंबई के कुत्तों को यहाँ बुला लो, ताकि वे इस पर झपटते रहें और जब तक हम इसका कोई हल न ढूंढ ले, तब तक यह उनमें ही उलझा रहे।
Doga को समझ में कुछ नहीं आया, लेकिन फिर भी उसे Gamraj की आवाज़ में दम नज़र आया। तभी तो तुम्हारी कुत्ता फौज आ रही है। आओ, हम, अब हम चलते हैं यहाँ से। इसी बीच दिल्ली में, आ, ऊ, आ, ये क्या हो रहा है भाई? मुझे तो कहीं म्यूज़िक बजता नहीं दिखाई दे रहा। फिर तुम डांस क्यों कर रहे हो? अबे आँखों वाले अंधे, हम तुम्हें डांस करते दिखाई दे रहे हैं, दिख नहीं रहा, हम खुजा रहे हैं। खुजली कर करके हमारा बुरा हाल है। कमाल है, इतने सारे लोगों को एक साथ खुजली कैसे हो सकती है? इन खुजली बमों से, जिनसे पिद्दी सारे शहर को खुजली का रोकी बना देगा। सपने तेरे बहुत बड़े हैं, लेकिन तेरे पास उन सपनों को पूरा करने वाला शरीर नहीं है। रोबोट ने मुझे सूचना दी थी कि कोई दो फुट का आदमी शहर में खतरनाक खुजली फैला रहा है। अब मुझे इससे पूछना है कि यह ऐसा क्यों कर रहा है। उफ, धड़ाक। सपने पूरे करने के लिए बड़े शरीर की नहीं, बड़े इरादों की ज़रूरत होती है, और इरादे मेरे बहुत बड़े हैं। धड़ाक। मान गए पिद्दी भैया, तेरे इरादे बहुत बड़े हैं, लेकिन नेक नहीं है। और जो इरादे नेक ना हो, Parmanu उन्हें पूरा नहीं होने देता। ये चमकीली रस्सियाँ मुझे कैद नहीं कर सकती। ये देख। ओह नो, वह तो और भी छोटा होकर मेरी रस्सी के फंदे से निकल गया, लेकिन ऐसा करके इसने अपना ही नुकसान किया है। मैं इसे अपनी बाहों में कैद कर लेता हूँ। अब यहाँ से कैसे निकलेगा शैतान? वैसे ही जैसे पहले निकला था, छोटा होकर। ओह, ये तो और भी छोटा होकर मेरी बाहों से निकल गया। हा हा हा, तू मुझे जितनी बार कैद करेगा, मैं उतनी ही बार छोटा होकर बचता चला जाऊँगा और तेरी धुनाई करने के साथ साथ लोगों पर अपनी खुजली बम फेंकता चला जाऊँगा। हा हा हा। उफ, ये छोटे से छोटा होकर मेरी हर पकड़ से बचकर लोगों पर अपने अद्भुत वार कर रहा है। इसे जल्दी से जल्दी में करने, इसे जल्दी से काबू में करने का तरीका ढूंढना होगा, नहीं तो खुजली बमों की चपेट में सारा शहर आ जाएगा। एक मिनट, मुझे इसे और छोटा होने के लिए मजबूर करना होगा। एक बार फिर Parmanu ने पिद्दी को अपनी Parmanu रस्सी में फंसाया। एक बार फिर पिद्दी छोटा होकर बच निकला। एक बार फिर वही हुआ। और अब इस बार छोटा होकर मेरे फंदे से निकलकर तूने बहुत बड़ी गलती की है पिद्दी प्यारे, क्योंकि इस बार बचने के चक्कर में तू इतना छोटा हो गया है कि मैं तुझे आसानी से वैक्यूम क्लीनर में खींच सकता हूँ। उफ, और अब तू चाहे जितना मर्जी छोटा हो ले, लेकिन इस वैक्यूम क्लीनर से बाहर नहीं निकल सकता।
हाँ सही कहा तूने Parmanu, मैं छोटा होकर इस वैक्यूम क्लीनर से बाहर नहीं निकल पा रहा हूँ, लेकिन मैं यहाँ नहीं रह सकता, बाहर तो मुझे निकलना ही है, इसीलिए मैं बड़ा हो जाता हूँ। यह पल Parmanu के लिए आश्चर्यचकित कर देने वाला, हैरत से उसकी आँखें फाड़ देने वाला था। मुझे छोटे रूप में बहुत तंग किया तूने, अब तेरा क्या ख्याल है? बोल, अब तुझे छोड़ दिया जाए या मार दिया जाए? उफ, पहले जिसे मैं अपनी बाहों में जकड़ सकता था, वह अब इतना बड़ा हो गया है कि उसने मुझे किसी बॉल की तरह दीवार पर फेंक मारा है। और इसी के साथ ही इसके हाथों से निकलने वाले खुजली के छोटे गोले भी बड़े हो गए हैं, बिल्कुल तोप के गोलों की तरह। ओह हाँ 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 अब देखता हूँ तू मेरे इन खुजली गोलों से कब तक बचता है। इसके खुजली गोले सचमुच बहुत खतरनाक है। माना मैं अपनी शक्तियों से इनसे अधिक देर तक बचा रह सकता हूँ, लेकिन इन बेचारे शहरवासियों का क्या होगा? ये तो इसके खुजली बमों की चपेट में आकर खुजा खुजा कर पागल हुए जा रहे हैं। बड़ा मुझे लोगों को इस भयानक मुसीबत से बचाना होगा और उसके लिए इसे ठिकाने लगाना होगा। ओह, Parmanu रस्सियों और Parmanu छल्लों का इस पर कोई असर नहीं। कुछ और सोचना होगा। एक दूसरा रास्ता मेरे सामने है, लोहा पिघला पिघलाने वाली उस भट्टी के रूप में, और इसके लिए मुझे सिर्फ नाम के उस पिद्दी को उठाकर उस भट्टी तक ले जाना होगा। और चूँकि Parmanu रस्सियों में उसे लपेटकर वहाँ तक ले जाना संभव नहीं, इसलिए मुझे खुद अपने हाथों से उसे उठाकर भट्टी तक ले जाना होगा। लेकिन ऐसा करने से पहले मुझे इस बात का इंतजाम करना होगा कि वह मुझे अपनी खुजली गोलों का शिकार ना बना पाए, और ऐसा करने के लिए मेरी Parmanu रस्सी एकदम ठीक रहेगी। ये मेरे शरीर से ऐसे लिपट गई है कि अब हवा भी मेरे शरीर तक नहीं पहुँच सकती। खुद को पूरी तरह सुरक्षित करके Parmanu लहर आया। अगले ही क्षण Parmanu ने पिद्दी को ऐसे अपने हाथों में फंसाया जैसे बाज मांस को फंसाता हो, और फिर एक क्षण बाद ही भट्टी में मौजूद पानी की तरह पिघले लोहे ने पिद्दी को एक क्षण में ही कंकाल में बदल दिया। आह, लेकिन अफसोस, पिघले लोहे का ताप उसे लाश में ना बदल सका। ओह, ये मैं क्या देख रहा हूँ? फर्नेस में पिद्दी कंकाल के रूप में जिंदा है। हाँ, और मैं इसलिए जिंदा हूँ क्योंकि मेरी मौत अभी नहीं लिखी, जबकि तेरी मौत मेरे हाथों से लिखी हुई है। मैं बाहर आकर तुझे वो मौत जरूर दूँगा। ओह, बाहर आकर क्या लड्डू लेगा? तू वहीं रह, क्योंकि तू वहीं अच्छा लग रहा है और तुझे वहीं रखने का सबसे अच्छा तरीका है भट्टी में मौजूद पिघले लोहे को इस यमुंडा टक्कर टैंकर में भरे अत्याधुनिक ठंडे पानी से ठंडा करके ठोस लोहे में बदल दिया जाए। Gamraj दिल्ली में? हाँ Parmanu, इस शैतान से फ़िलहाल छुटकारा पाने का यही तरीका था। इसलिए जब मैंने इसे पिघले लोहे की भट्टी में पड़े देखा तो मैं तुरंत ही यमुंडा को बड़े टैंकर गाड़ी का रूप देकर और पास ही मौजूद बर्फ़ खाने से ठंडा पानी भरकर यहाँ आ पहुँचा और मैं भी इसके साथ हूँ। Doga तुम भी यहाँ? मामला क्या है? बताऊँगा, पहले यहाँ से चलो। लेकिन भट्टी में ठोस हो चुके लोहे में मौजूद पिद्दी के उस कंकाल का क्या होगा? उसका जो हो गया, उससे ज़्यादा कुछ नहीं हो सकता। फ़िलहाल उसका आतंक समाप्त हो गया है। उसका आतंक तो समाप्त हो गया था, लेकिन एक अनोखी घटना तो घट रही थी दिल्ली के पास ही स्थित राजनगर में। मिस्टर फिक्स चाहे तो हवा को भी चिपका सकता है, तुम्हारी तो औकात ही क्या है। बचो, भागो, ना भाग भाग सकोगे और ना बच सकोगे। मिस्टर फिक्स इस सारे शहर को ऐसे चिपका डालेगा जैसे मरी हुई मक्खी दीवार पर चिपकती है। ये छोटे छोटे मासूम बच्चे चिपकेंगे तो बड़ा मज़ा आएगा, क्योंकि ये छूटने के चक्कर में चिल्लाएँगे और पुकारेंगे, मम्मी नहीं। इस शहर में हर बेगुनाह पुकारता है Dhruv, क्योंकि यह शहर सुपर कमांडो Dhruv का है और Dhruv के साथ चंडिका रहती है। यह बात तो सारी दुनिया जानती है। Dhruv हो या चंडिका, जो भी मिस्टर फिक्स के सामने आएगा चिपक कर रह जाएगा। बचो Dhruv, तुम्हारा ध्यान किधर है? यहाँ से गुजरते समय हमें इस समस्या से जुड़ना जूझना पड़ रहा है, जबकि हमें तुरंत ही चंडकाल जैसी ऐसी महामुसीबत से निपटने के लिए महानगर पहुंचना था, जिसके कारण सारी पृथ्वी पर मानव का अस्तित्व खतरे में पड़ सकता है। कहना तो तुम्हारा ठीक है Dhruv, लेकिन आंखों के सामने होती इस वारदात से मुंह मोड़कर भी तो नहीं जा सकते थे हम। अब जल्दी से इससे निपटने का कोई उपाय सोचो ताकि हम महानगर की तरफ रवाना हो सके। इसकी चिंता छोड़कर तुम दोनों महानगर के लिए तुरंत रवाना हो सकते हो। Dhruv और चंडिका, इनसे मैं निपट लूँगा। इंस्पेक्टर Steel इंस्पेक्टर Steel के रूप में इस शहर का एक और रखवाला यहाँ पहुँच चुका है। अब यहाँ ठहरकर अपना टाइम ख़राब करना बेकार है चंडिका। आओ हम यहाँ से चलते हैं। You are under arrest. क्यों कर रहा है मेरा टाइम वेस्ट? चल चिपक जा। ओहो, very sticky chemical, you are in trouble.
तूने मेरे शरीर के ऊपरी Steel को ही चिपकाया है, जिसे मैं आसानी से अपने शरीर से अलग कर सकता हूँ। तड़ाक। इस बार तू अपने शरीर के हिस्सों को अलग करके नहीं बचा सकता। मेरी टेप तुझे मम्मी बना देगी। इससे भी बचने का तरीका है मेरे पास, मेगा गन के रूप में। खंच, खर्च, खच। ये टेप मुझ तक नहीं पहुँचने वाले। इन्हें फेंकना बंद कर, खुद को मेरे हवाले कर दे। वार्निंग मोड, खच खच। तुझे तो मैं कबाड़ घर के हवाले करूँगा। अटैकिंग मोड, शियों। ओह, तूने तो मेरे शरीर में छेद कर दिया। खटाक। इसमें तो हवा अपने आने जाने का रास्ता बना लेगी। ये तो बहुत बुरा होगा। इसलिए पहले इस छेद को भरता हूँ और अब इसका इंतज़ाम करता हूँ कि तेरी यह गन और गोले ना छोड़ पाए। प्रॉब्लम इन मेगा गन। ओह। चलिए दोस्तों, इस भाग में इतना ही। ये मज़ेदार कॉमिक्स जारी है अगले भाग में भी। मिलते हैं इसी कॉमिक्स के अगले और अंतिम भाग में। तब तक के लिए धन्यवाद।